हेलो गाइस, स्वागत है आपका आपके यूट्यूब चैनल पे। आज हम बात करेंगे बुलेट ट्रेन के ऊपर आप लोगों के जो भी सवाल है, कॉमन सवाल आप लोगों के हैं, क्योंकि आप लोगों को भी जानना है कि एग्जैक्टली ऐसा होने वाला है कि नहीं होने वाला है। तो दो तीन सवालों के जो आपके सवाल है उसको मैं कवर करूँगा। हालांकि अभी कोई अपडेट नहीं है, ओके, इसलिए मेरा कोई वीडियो आ नहीं रहा, तो जब भी अपडेट आएगी तो वीडियो आ जाएगा, ओके। और चलो चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। पहला सवाल लोग पूछ रहे हैं कि कि इसके लिए क्या फिर से ज़मीन ली जाएगी या समृद्धि की जो पुरानी ज़मीन है उसी में इसका काम शुरू हो जाएगा। तो मैं बता दूं कि इसके लिए फिर से ज़मीनें ली जाएगी, बट इतना पता नहीं है कि वो कितनी ज़मीन, मतलब कितनी दूरी तक ज़मीन ले सकते हैं, कितना मीटर उसका ज़मीन ले सकते हैं। लेकिन हाँ, ज़मीन फिर से ली जाएगी क्योंकि समृद्धि की जो ज़मीन है उसमें bullet train project का काम पूरा नहीं हो पाएगा, ओके। तो कितनी लेंगे, क्या लेंगे, इसके बारे में अभी मैं बता नहीं सकता, ओके। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों का कॉमन क्वेश्चन कि रेलवे बुलेट ट्रेन जो प्रोजेक्ट है यह समृद्धि के किस तरफ से है, मतलब उसकी साइड कौन थी, ओके। तो जैसे कि मैंने एक वीडियो बनाया था, उसमें आप लोगों से पूछा था कि आप लोगों को बताना है कि कौन सी साइड से bullet train project जा रहा है, कौन सी साइड से आपके यहाँ पे पोलिंग का काम, मतलब सर्वे का काम शुरू है, कहाँ पे पोल उन्होंने गाड़ चुक गाड़ा हुआ है, ओके। तो जगह जगह पे लोगों ने comments में बताया कि कहाँ पे बोलेंगे कहाँ पे, लेकिन जालना में जालना में लोगों ने बताया कि दोनों तरफ से खंबे गड़ चुके हैं, ओके। तो शायद जालना में दोनों तरफ से हो सकती है, मुझे नहीं पता फिक्स, बट हो सकती है कि रोड के दोनों तरफ से बन जाए, क्योंकि अभी तो उसका सर्वे का काम चालू है, ओके। तो वो सर्वे करने के बाद अगर उन्हें कंफर्टेबल लगती है कि ये सूटेबल है तो दोनों तरफ से वहाँ बन सकती है, वरना जिस तरफ से उन्हें अच्छा सूटेबल लगेगी उस तरफ से वो bullet train project को कंफर्म करके बना देंगे उसके। अभी जो सर्वे का काम शुरू है उसका डीपीआर बनेगा। डीपीआर बनने के बाद गवर्नमेंट को अप्रूवल के लिए भेज दिया जाएगा और डीपीआर में अगर सब बातें क्लियर हो जाएगी कि रेलवे bullet train project के लिए जो रूट है हमने सर्वे किया है उस रूट पे अगर कोई भी प्रॉब्लम नहीं आ रही है तो उसको, उस प्रोजेक्ट को गवर्नमेंट से अप्रूवल मिल जाएगा, वरना इसमें डिले भी हो सकता है या ये प्रोजेक्ट कैंसिल भी हो सकता है। चांसेस तो कम ही है कैंसिल होने के, क्योंकि ये ट्रेन तो बनेगी ही, बट रूट चेंज हो सकता है, या तो रूट चेंज हो जाएगा या तो इसमें कुछ चेंजेस कर सकते हैं जगह जगह पे, जहाँ पे इन्हें प्रॉब्लम आएगी वहाँ वो चेंज कर सकते हैं। ओके, तो ये हो गया कॉमन। और तीसरा कि इस प्रोजेक्ट की डेडलाइन क्या है, ओके, कब तक ये बनने बनकर पूरी हो जाएगी। तो गवर्नमेंट की जो मतलब ऑफिशियली जो इन्होंने इसकी डेडलाइन दी है वो तो बहुत दूर की है, 2041 और 2051 इसके अंदर ये बनकर पूरी हो जाएगी, क्योंकि देश में जितने भी bullet train project है इस पर बारी बारी से काम होगा, एक साथ काम शुरू नहीं करेंगे। मतलब अभी जो Mumbai Ahmedabad bullet train project है ये पूरी होने के बाद इसके इसका जो सक्सेस रेशियो है, रेट है, ये कितना है, लोग इस पे कितना ट्रैवल करेंगे, कितनी सक्सेस है, इसके पर डिपेंड होके फिर बाकी के जो प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट है इन पर काम तेज़ी से शुरू हो जाएगा। और जो मुंबई नागपुर bullet train है इसका जो रूट है वो औरंगाबाद से और मतलब शिरडी से औरंगाबाद, औरंगाबाद से जालना, जालना से नासिक, नागपुर तक, नागपुर तक इसका जो रूट है वो रोड के साउथ साइड पे है। क्योंकि जितने भी आप लोगों ने comments किए, जितनों ने भी बताया, उनके यहाँ पे पोलिंग पोलिंग और सर्वे का काम जो है वो साउथ साइड पे हुआ है। ओके, तो हम ये मान सकते हैं कि जो रूट है वो रोड के साउथ साइड पे है। ओके, चलो अब मिलते हैं अगले वीडियो में। कोई अपडेट आती है तो आप तक ज़रूर पहुँचाऊँगा। तो बाय बाय, टेक केयर।